Hello and welcome to my channel. आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो हम Nursery से प्लांट लाते हैं तो उसको हम पॉट में घर में कैसे लगाएंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारा एक मोगरे का ब्यूटीफुल सा प्लांट है जिसमें अभी फ्लावरिंग तो नहीं आई है। इसको जब हम पॉट में लगाएंगे उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसमें फ्लावरिंग लाने के लिए हमें क्या-क्या करना चाहिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये प्लांट देखिए कितना ब्यूटीफुल है और इसमें कोई भी इंसेक्ट का अटैक नहीं है। और जो ये प्लांट है इसमें वाइट कलर के फ्लावर आते हैं और जिनमें से बहुत अच्छी स्मेल आती है, तो इसलिए मैं इनको लाया हूँ Nursery से। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारा एक पॉट है, इसमें लगाएंगे हम मोगरे का प्लांट। तो जैसे कि ये पॉट की साइज़ की बात आती है तो पॉट की साइज़ हम लेंगे थोड़ा, मतलब छोटा भी नहीं लेंगे, मीडियम साइज़ का लेंगे पॉट। और अगर हम छोटा लेते हैं तो उसमें हमें ज़्यादा ना फर्टिलाइज़र देना पड़ेगा उसको, क्योंकि ये इसको हाई फर्टिलाइज़र की नीड होती है इस प्लांट को। और जैसे कि आप ये देख सकते हैं ये एक पॉट का टुकड़ा है जिसको हम ड्रेनेज होल में लगाएंगे, जिससे जो एक्स्ट्रा वाटर होगा सॉइल में वो निकल जाएगा इसके थ्रू, जिससे जो हमारे प्लांट की रूट होती है वो अफेक्ट नहीं होगी। और अब इसको हम क्लोज़ कर लेंगे इससे। और जैसे कि ये देख सकते हैं इसका शेप कुछ कर्व शेप है। और अब डालेंगे इसमें हम जो नॉर्मल सॉइल होती है वो, जैसे कि आप ये देख सकते हैं इसमें हमने नॉर्मल सॉइल डाल दी है जिसमें कुछ भी मिक्स नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल है और ये छनी हुई है बिल्कुल। और इससे पता है क्या होगा, जो ये नॉर्मल सॉइल है इससे जो हमारी रूट है इसमें अच्छे से डेवलप होगी और ज़्यादा बड़ी निकलेगी, क्योंकि अगर इसमें हार्ड सॉइल होगी तो उसमें रूट अच्छे से ग्रो नहीं हो पाती, इसलिए हमने इसमें सॉफ्ट सॉइल लगाई है। अब इसके ऊपर है जो हम थोड़ा मार्जिन ले लेते हैं जो हमारा प्लांट है उसका। तो जैसे कि ये देख सकते हैं ये इसके बराबर आ रहा है, तो हम इतना फिल करेंगे इसके। और ये देखिए इसके भी बराबर फिल आ रहा है, तो इसके साइड साइड में हम जो काउडंग कंपोस्ट है वो फिल कर देंगे, क्योंकि इस प्लांट को हाई फर्टिलाइज़र की नीड होती है। और जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा प्लांट है उसमें हमारी एक स्टिक ड्राई हो चुकी है, तो हम उसको रिमूव कर लेंगे जिससे हमारे प्लांट की। और अगर आपके पास काउडंग कंपोस्ट नहीं है तो इसकी जगह आप लीफ मोल्ड भी डाल सकते हैं और जो वर्मी कंपोस्ट होता है वो भी डाल सकते हैं, और कोई और फर्टिलाइज़र हो जो आप ख़रीद के लाए हो वो भी डाल सकते हैं इसमें। पर आप इसमें ऐसा केमिकल यूज़ ना करें क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव प्लांट होता है। तो अब इसके बगल में हम जैसे हमने काउडंग कंपोस्ट डाल दिया, और जैसे कि आप देख सकते हैं जो ये हमारे काउडंग कंपोस्ट के ग्रैन्यूल्स है वो थोड़े बड़े हैं, तो उससे कोई प्लांट पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा। और जो ये ग्रैन्यूल्स हैं वो धीरे धीरे करके डिकम्पोज होंगे, जिससे हमारे प्लांट को अच्छा न्यूट्रिशन मिल पाएगा और जो हमारे प्लांट की ग्रोथ है वो बहुत अच्छी होगी।
और जैसे कि हमने टॉप तक फिल कर लिया है इसको काउडंग कंपोस्ट से, पर हमने जैसे कि देख सकते हैं हमने थोड़ा स्पेस छोड़ा है, क्योंकि कभी-कभी हम इसमें ज़्यादा वाटरिंग कर देते हैं तो ऊपर से ड्रेनेज होल में से तो नहीं निकल पाता, तो वो ऊपर से गिरने लग जाता है, जिससे प्लांट को मिलने वाला न्यूट्रिशन है वो वेस्ट हो जाता है बाहर गिर के। और जो इसकी वाटर रिक्वायरमेंट की बात करें तो इस प्लांट को हमेशा हमें वाटरिंग करनी चाहिए और इसकी सॉइल हमेशा वेल ड्रेन और मॉइस्चर होल्ड करने वाली होनी चाहिए, क्योंकि इसमें हमने काउडंग कंपोस्ट डाला है तो इससे ये मॉइस्चर होल्ड करेगी। और प्रॉपर वाटरिंग से जो इसकी प्लांट की ग्रोथ पे बहुत इफेक्ट पड़ता है, इसलिए हमें इसमें प्रॉपर वाटरिंग करनी चाहिए। तो जैसे कि अभी हम इसमें वाटरिंग कर रहे हैं तो इसकी सॉइल दब जा रही है, मतलब जो काउडंग कंपोस्ट है वो नीचे जा रहा है, तो इसमें हम दोबारा से डाल देंगे काउडंग कंपोस्ट। और वीडियो अपलोडेड के साथ मैं प्लेलिस्ट भी अपडेट कर रहा हूँ, तो वहाँ पे भी आप देख सकते हैं। और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो keep supporting and thank you for watching.